इस video में हम लोग समझने वाले हैं कि like operator क्या होता है और like operator कैसे काम करता है और कब उसे यूज लेना होता है। साथ ही साथ हम लोग समझेंगे कि वाइल्ड कार्ड्स क्या होते हैं like operator के साथ। So guys once again welcome to WsCube Tech, myself Bhagirath Giri. और चलिए शुरू करते हैं और समझते हैं कि like operator क्या होता है। सो गाइस like operator कुछ इस तरीके से काम करता है। ये सपोज हमारे पास एक यूजर्स की टेबल है और इसमें कुछ यूजर्स के नाम है, ठीक है, ये यूजर्स के नाम है और ये उनके रिस्पेक्टिव ईमेल्स हैं। अब हमें क्या करना है, हमें वो सारे यूजर्स निकालने हैं जिनके नेम बी से शुरू होते हैं, ठीक है, वो सारे यूजर्स जिनके नेम बी से शुरू होते हैं, वो सारे यूजर्स जिनके नाम आर से शुरू होते हैं, या वो सारे यूजर्स जिनके नेम एस से शुरू होते हैं, वो हमें निकालने हैं। ओके, तो क्या करना है हम लोगों को, हम लोगों को चलाना है एक like operator वेयर क्लॉज के साथ में, ठीक है। तो हमने क्या किया, हमने लिखा select star from select star from users where name like S, ठीक है, एस और फिर एस के बाद लगाया ये परसेंटेज, ठीक है। तो इससे क्या होगा, एक्चुअली क्वेरी जस्ट मैंने एग्जांपल के लिए लिखी हुई है। हमने क्या किया, इधर एस ना लगाकर बी लगा दिया, ठीक है, मैं इसको चेंज कर लेता हूँ। तो मैंने लिखा बी और फिर परसेंटेज। तो अब इससे क्या होगा, इससे ये जो डेटा है जिनमें बी नाम से शुरुआत हो रही है वो निकल के आ जाएगा, ठीक है। सो सिंपल सा कंसेप्ट है गाइस, आपको यहाँ क्या करवानी है, सर्चिंग करवानी है। लाइक को कब यूज किया जाता है, जब हम लोग सर्चिंग करवाना चाहते हैं, ठीक है। सो जब भी इस टाइप की सिचुएशंस आती है हम लोग लाइक को यूज कर सकते हैं। सो लाइक क्या है, लाइक एक ऑपरेटर है जो वेयर क्लॉज के साथ यूज किया जाता है, जिसमें हम लोग स्पेसिफिक पैटर्न में से डेटा निकाल कर लेके आ सकते हैं कॉलम के अंदर से। ओके, तो स्पेसिफिक पैटर्न में से डेटा निकालने का जो मतलब है वो क्या होता है, स्पेसिफिक पैटर्न में से डेटा निकालने का मतलब है कि आपको चाहिए कि किसी बंदे का नाम नाम में एस आता हो, किसी बंदे का नाम एस से शुरू होता हो, किसी बंदे का नाम एस से खत्म होता हो, या ऐसे बहुत सारी चीजें जिनमें हम लोगों को ये दो वाइल्ड कार्ड्स हेल्प करते हैं, ठीक है। ये जो दो हमारे वाइल्ड कार्ड्स हैं ये हेल्प करते हैं, और ये वाइल्ड कार्ड्स में सबसे पहला वाइल्ड कार्ड है परसेंटेज वाला सिंबल और दूसरा वाइल्ड कार्ड है अंडरस्कोर, ठीक है। अंडरस्कोर और परसेंटेज का काम क्या है, तो अंडरस्कोर और परसेंटेज कुछ ऐसे काम करते हैं। परसेंटेज कहता है कि आप ये बता रहे हो कि जब जहां पर आपने परसेंटेज लगाया उसके बाद या उससे पहले एक दो या मल्टीपल कैरेक्टर्स हो सकते हैं और जीरो भी हो सकता है, ठीक है। तो ये है परसेंटेज का लॉजिक। अंडरस्कोर क्या कहता है, अंडरस्कोर कहता है कि जब आप सिंगल कैरेक्टर की बात कर रहे हो, एक कैरेक्टर की जब आप बात कर रहे हो, तो आप अंडरस्कोर को यूज करोगे। तो अभी मैं भी आप लोगों को थोड़ा सा ये कंफ्यूजिंग लगा हो, बट नेक्स्ट मैं आपको एक एग्जांपल समझाता हूँ और उसके थ्रू आपको और अच्छे से समझ में आ जाएगा। बस आपको ये याद रखना है कि परसेंटेज का मतलब है मल्टीपल कैरेक्टर्स और अंडरस्कोर का मतलब है एक सिंगल कैरेक्टर की बात हो रही है, ठीक है। और यूज किसके साथ किए जाएंगे, like operator के साथ, और like operator specific pattern को सिलेक्ट करने का काम करता है।
तो चलिए देखते हैं। और ये कुछ पैटर्न्स हैं और इनके साथ में जैसे मैंने लिख रखा है लाइक ए परसेंटेज, तो इसका मतलब मैं क्या बोल रहा हूँ, वो नाम निकाल के लाओ जिसकी शुरुआत ए से होती हो, ठीक है, जिसकी शुरुआत में ए आता हो। जैसे अंकुर लिखा है तो शुरुआत में ए आ रहा है, आशीष लिखा है तो शुरुआत में ए आ रहा है, ठीक है, वो नाम जिनके शुरुआत में ए आता हो। फिर मैंने बोला कि वो नेम निकाल के लेके आओ जिसके लास्ट में ए होता है। परसेंटेज ए का मतलब है कि आगे कुछ भी हो सकता है चलेगा, आगे कितने भी कैरेक्टर्स हो सकते हैं चलेगा, लेकिन पीछे क्या होना चाहिए, पीछे ए होना चाहिए। तो जैसे सपोज हम लोगों ने रिया लिखा तो इसमें पीछे ए आ रहा है, ठीक है। तो ये कुछ स्टूडेंट्स के नाम हो गए जो हम लोग निकाल के लेके आ रहे हैं, ठीक है। हमारे पास जो पीछे स्टूडेंट्स थे इनमें से भी अगर किसी का नाम ए से शुरू हो रहा होता या किसी का नाम ए पे खत्म हो रहा होता तो वो भी हम लोग निकाल कर लेके आ सकते थे, ठीक है। तो ये है तरीका पीछे जो कैरेक्टर है यानी एंड्स विथ को निकालने का या एंड्स विथ का पैटर्न बनाने का। अब जैसे हम लोगों ने बोला कि हम लोग ये चाहते हैं कि जिसके नाम के बीच में ओ आर आता हो कहीं पर भी, ठीक है, नाम में आगे कुछ भी आ रहा हो पीछे कुछ भी आ रहा हो बीच में ओ आर आना चाहिए, ओके, तो वो निकाल के लेके आओ। तो आगे और पीछे आपने परसेंटेज लगा दिया। आगे पीछे परसेंटेज का मतलब है कि आगे कितने भी कैरेक्टर्स हो सकते हैं, पीछे कितने भी कैरेक्टर्स हो सकते हैं और कोई भी कैरेक्टर्स हो सकते हैं, बीच में क्या आना चाहिए, ओ आर आना चाहिए, ओके। तो ये हो गया आपका एनी पोजीशन के लिए, ये हो गया एंड पोजीशन के लिए और ये हो गया स्टार्टिंग पोजीशन के लिए। तो तीन चीजें यहाँ पर आ गई। नेक्स्ट जो हमारे पास है वो है अंडरस्कोर। अंडरस्कोर का काम है कि आप जब भी कुछ डेटा ढूंढ रहे हो तो आप क्या बोल रहे हो, आप बोल रहे हो कि आगे कोई भी कैरेक्टर हो लेकिन आर जो है वो हमेशा कहाँ होगा, सेकंड पोजीशन पर होगा। आगे कुछ भी हो सकता है, जैसे कि सपोज आपने लिखा टी आर, ठीक है, और फिर मैं ये एक टेबल रो यानी टेबल रो टैग है, ठीक है, मैं फिर कुछ भी ऐसे एक्स आर लिख देता हूँ, डब्ल्यू आर लिख देता हूँ, वी आर लिख देता हूँ। तो इन सब में क्या है, आर जो है वो कौन से पोजीशन पर है, सेकंड पोजीशन पर। पहली पोजीशन पर कुछ भी हो सकता है, एनीथिंग can be there. तो ये है अंडरस्कोर आर, अंडरस्कोर आर और फिर पीछे परसेंटेज, तो आगे और कुछ भी लगाया जा सकता है, ठीक है। फिर नेक्स्ट आता है ए अंडरस्कोर परसेंटेज। तो क्या बोल रहे हैं हम लोग इधर, हम बोल रहे हैं कि वो वर्ड लेके आओ या वो नाम लेके आओ जिसकी शुरुआत ए से होती हो, फिर जो ए जहां पर शुरुआत हो रही है उसमें क्या है, are at least two characters in length. मतलब ऐसा नहीं है कि जीरो कैरेक्टर वाला, जैसे ये है तो ये क्या बोलेगा, जैसे किसी का सिर्फ ए लिखा हुआ है तो भी ये उस डेटा को लेके आ सकता है, लेकिन ये कौन से डेटा को लेके आएगा जिसके अंदर ए के बाद एक और कैरेक्टर भी होगा, ठीक है। इट इज मैंडेटरी कि एक और कैरेक्टर भी हो, ए सी हो सकता है, ए बी हो सकता है, और भी बहुत सारी चीजें हो सकती है, लेकिन दो कैरेक्टर तो एटलीस्ट होने चाहिए, ठीक है। ये क्या बोल रहा है कि दो कैरेक्टर्स एटलीस्ट होने चाहिए और ए से स्टार्ट होना चाहिए। ये बोल रहा है कि ए से स्टार्ट होना चाहिए, अब चाहे एक कैरेक्टर हो चाहे दो कैरेक्टर हो।
ये बोल रहा है कि एटलीस्ट तीन कैरेक्टर्स होने चाहिए, पहला, दूसरा और तीसरा तो ए खुद है, तो ए और उसके बाद दो कैरेक्टर्स और, और उसके बाद कुछ भी हो सकता है, anything can, anything will work. Okay, तो यहाँ पर एक और कंसेप्ट आ गया कि अंडरस्कोर क्या बोलता है, सिंगल कैरेक्टर की बात करता है। तो सिंगल अंडरस्कोर मतलब एक कैरेक्टर, दो अंडरस्कोर्स का मतलब है दो कैरेक्टर, ठीक है। तो हम बोल रहे हैं कि ए से शुरुआत हो, दो कैरेक्टर और फिर पीछे कुछ भी हो चलेगा। ओके, फिर आता है ए परसेंट ओ, तो इसका मतलब है starts with A and ends with O. Okay, शुरुआत कहाँ से होनी चाहिए, ए से होनी चाहिए, और खत्म कहाँ पर होना चाहिए, ओ पर होना चाहिए। तो आप चाहें तो इस चीज का वीडियो को पॉज करके एक स्क्रीनशॉट ले सकते हैं या इस चीज को नोट करके रख सकते हैं, और इसको जब आप प्रैक्टिस करेंगे तब आपको ये चीजें और अच्छे से समझ में आएगी। अभी मैं आप लोगों को जो रियल लाइफ इंप्लीमेंटेशन है हमारे वर्क बेंच पे चल के वो समझा देता हूँ, ठीक है। तो वर्क बेंच ओपन कर लेते हैं और वर्क बेंच को कमेंट कनेक्ट कर लेते हैं हम लोग, ठीक है। ये कनेक्ट हो गया हमारा, और स्टूडेंट्स वाले टेबल में से मैं सारा डेटा ला के दिखा देता हूँ आपको एक बार। ये देखिए, ये स्टूडेंट्स की मैंने क्वेरी चलाई और ये सारे स्टूडेंट्स का डेटा है, बहुत सारे स्टूडेंट्स का मेरे पास डेटा है। अब मैं क्या करूँगा, मैं यहाँ आऊँगा और ये जो स्टूडेंट्स एक नई क्वेरी मैं बनाता हूँ, ठीक है। और इस बार हम लोग वेयर क्लॉज लगाएंगे, ओके, और यहाँ ऐसा लिखेंगे select asterisk from students and where, कहाँ से लाना है data, where name like, name is like, name equals to नहीं, नेम लाइक, और नेम लाइक में मैंने डबल कोट में डाल दिया ए, ठीक है। अभी मैंने सिर्फ ए डाला और मैंने गो पे क्लिक किया तो देखिए एक भी डेटा नहीं आया, ठीक है, क्योंकि हम लोग सिर्फ ए की बात कर रहे हैं। बट अगर मैंने ये लगाया होता परसेंटेज ए, मतलब मैं बोल रहा हूँ एंड्स विथ ए, शुरुआत चाहे किसी से भी हो, कितने भी कैरेक्टर्स हो, लेकिन एंड्स विथ ए, तो देखिए वो दो नाम आ गए जो ए के साथ खत्म हो रहे हैं, ठीक है। ये वो दो नाम है जिनके अंदर लास्ट में ए आ रहा है, ठीक है। मैंने लगाया स्टार्ट्स विथ ए, तो ये वो नाम आएंगे जिनके जो शुरुआत जिनकी ए से हो रही है, जैसे अंकुर और आशीष, ए से शुरुआत हो रही है, ठीक है। या मैंने ऐसे आगे लगा दिया ए और फिर परसेंटेज ए परसेंटेज, इसका मतलब क्या है, परसेंट ए परसेंट का मतलब है कि बीच में ए कहीं पर भी आए, आगे भी कुछ आ सकता है, पीछे भी कुछ आ सकता है, और ए बीच में कहीं पे भी आ सकता है, ठीक है। तो आप देखेंगे ये सारे नाम वो हैं जिनमें कहीं ना कहीं ए आ रहा है। और सारे स्टूडेंट्स का डेटा अगर मैं आपको दिखाऊं तो जैसे जॉनी, जैनी, इनके अंदर ए नहीं आ रहा, जॉन, इनके अंदर ए नहीं आ रहा, ठीक है। ये जो है उसमें भी ए आ रहा है, तो आप यहाँ देख सकते हैं किसी में ए शुरुआत में आ रहा है, किसी में ए बीच में आ रहा है, ओके, कुछ इस तरीके से, और किसी में ए लास्ट में आ रहा है। तो हमने तो बोला ही था कि कहीं भी हो सकता है। अब अगर आप यहाँ देखेंगे ये जो दो नाम लिखे हुए हैं मैंने, इन दोनों नामों के अंदर क्या हो रहा है, इन दोनों नामों में ए जो है वो लास्ट में है, तो इसके बाद तो कुछ भी नहीं है। लेकिन परसेंटेज का काम करने का तरीका क्या है, अगर वापस आपको दिखाऊं तो परसेंटेज क्या बोलता है, जीरो और मल्टीपल कैरेक्टर्स, जीरो कैरेक्टर भी होंगे तो चलेगा, वन कैरेक्टर भी होगा चलेगा, और मल्टीपल कैरेक्टर्स भी हो सकते हैं, ठीक है। तो जैसे यहाँ पर ए है मेरे नाम में और G I R A T H P से मल्टीपल कैरेक्टर्स आ रहे हैं, ठीक है। अंकुर में ए है जो ए शुरुआत में है और परसेंटेज लगा हुआ है, मतलब आगे कुछ भी नहीं आ रहा है, ठीक है। अब मैंने क्या बोला, मैंने बोला कि जो नाम आप निकाल रहे हो वो एटलीस्ट ए से शुरू हो, ठीक है। क्या बोला मैंने, ए से शुरू होना चाहिए और कितने कैरेक्टर्स का होना चाहिए, तो वो होना चाहिए एटलीस्ट पांच कैरेक्टर्स का, ठीक है। तो मैंने पांच बार अंडरस्कोर लगा दिया, ओके। ए तो मेरा है ही, वन टू थ्री फोर, चार बार मैंने अंडरस्कोर लगा दिया और गो पे मैं क्लिक करूंगा तो देखिए कौन सा नाम आ रहा है, अंकुर ही आ रहा है सिर्फ, क्योंकि वो पांच कैरेक्टर्स है। जबकि ए से शुरुआत तो आशीष नाम भी हो रहा है, बट कितने कैरेक्टर्स है, छह कैरेक्टर्स है। और अगर मैं यहाँ पर परसेंटेज लगा देता और फिर मैं गो पे क्लिक करता तो अंकुर और आशीष दोनों का नाम आता, because मैंने क्या बोला, ए से शुरुआत हो, बीच में एटलीस्ट पांच कैरेक्टर्स हो और फिर बाद में कुछ भी हो चलेगा, एनीथिंग will work, ठीक है। अगर मैं यहाँ से ये रिस्ट्रिक्शंस हटा दूं, ओके, और मैं परसेंटेज परसेंटेज लगाऊं और आगे और पीछे, मैं चाहता हूं कि ए के आगे कोई कैरेक्टर हो, ए के पीछे कोई कैरेक्टर हो, उसके बाद कुछ भी हो, ठीक है। तो अब जब मैं यहाँ गो पे क्लिक करूंगा तो वो सारे नाम आ रहे हैं जिनके ए के आगे पक्का कोई एक कैरेक्टर तो है ही है, ठीक है, पीछे कोई एक कैरेक्टर तो है ही है। तो ये सारे वो नाम है जिनमें ए के आगे कोई ना कोई कैरेक्टर्स हैं। जैसे अगर आप यहाँ पर देखेंगे तो इस नाम में, ठीक है, ए सबसे पीछे आ रहा है तो पीछे कोई कैरेक्टर नहीं है, ठीक है। आशीष में ए सबसे आगे आ रहा है तो इससे आगे कोई कैरेक्टर नहीं है। अंकुर में ए सबसे आगे आ रहा है, कोई कैरेक्टर नहीं है। रिया में ए सबसे पीछे आ रहा है, कोई कैरेक्टर नहीं है, ठीक है। जबकि ये जो बाकी नाम लिखे हैं इन सब में क्या हो रहा है, इन सब में एक ए के आगे एक कैरेक्टर है और ए के पीछे एक कैरेक्टर है, और इस तरीके से ये डेटा को निकाल कर दे रहे हैं, ठीक है। तो कुछ इस टाइप से आपको पैटर्न्स सोचने पड़ते हैं। जैसे अभी कुछ मैंने पॉसिबल पैटर्न्स यहाँ लिखे थे, कुछ मैंने और बनाए। बस आपको ये पता होना चाहिए कि ये सारी चीज़ें वर्क कैसे करती है, ये सारी चीज़ें कब यूज़ की जाती है, जब आप सर्चिंग लगाना चाहते हो। सर्चिंग का मतलब यह है कि सपोज आप जब गूगल पे टाइप करते हैं, जैसे आपने सपोज ये वीडियो अगर सर्च करके ढूंढा है, या आप गूगल पे जाके WsCube Tech लिखेंगे तो डब्ल्यू एस लिखते ही जो क्यूब टेक है आगे वाला वो सजेशंस में चलेगा, और हो सकता है कुछ और चीज़ें भी साथ साथ में आती जाए। तो वो क्या हो रहा है, यूट्यूब के डेटाबेस में सर्चिंग चल रही है। डब्ल्यू एस लिख दिया आपने, फिर वो पीछे की लाइक सर्च चल रही है, आगे की लाइक सर्च चल रही है। तो so this is called searching with like, ठीक है। आप एग्जैक्ट सर्च कभी नहीं कर सकते, एग्जैक्ट सर्च करेंगे तो इक्वल्स टू लगाना पड़ेगा। हम लोग लाइक सर्च करते हैं, ओके, और लाइक सर्च करने के लिए कुछ इस तरीके से काम किया जाता है। सो गाइज, इस वीडियो में हम लोगों ने क्या क्या सीखा। सबसे पहले हमने सीखा है कि like operator क्या है, कब यूज करना होता है, like operator में दो वाइल्ड कार्ड्स यानी परसेंटेज और अंडरस्कोर कैसे काम करते हैं और फिर या क्या काम करते हैं, और फिर हमने उसको प्रैक्टिकली इंप्लीमेंट करके देखा है।
सो नेक्स्ट video में हम लोग ये समझने वाले हैं कि between and not between operators कैसे वर्क करता है MySQL के अंदर। सो I hope guys ये कंसेप्ट आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। That's it for this video, thank you so much for watching.